नमस्कार, Skp7news से मैं हूं ललन कुमार। फिर एक बार पुलिस वर्दी दागदार हुई। बिहार पुलिस के इंस्पेक्टर पर दूसरे की पत्नी के साथ नाजायज संबंध रखने का लगा आरोप। पीड़ित ने डीआईजी को भेजी शिकायत पत्र। बिहार के दरभंगा जिला से हैरान करने वाली खबर सामने आ रही है। बताया जा रहा है कि यह मामला पूरे क्षेत्र में चर्चा का विषय बना हुआ है। चाय की दुकान से लेकर के गली मोहल्ले में लोग इस पर जमकर बहस कर रहे हैं। दूसरी ओर बिहार पुलिस के कार्यशैली पर सवालिया निशान उठाए जा रहे हैं। लोगों की माने तो जब पुलिस वाले ऐसा खुद करने लगेंगे तो समाज में वे क्या संदेश देंगे। प्राप्त खबर के अनुसार भ्रमणशील दस्ते के इंस्पेक्टर शिव मुनि प्रसाद पर सदर थाने के एक व्यक्ति ने उसकी पत्नी के साथ नाजायज संबंध रखने का आरोप लगाया है। सदर थाना क्षेत्र के रामसल्ला गांव निवासी वीरेंद्र पासवान ने डीआईजी विनोद कुमार को रजिस्ट्री पत्र के माध्यम से मामले की जानकारी देते हुए न्याय की गुहार लगाई है। डीआईजी को लिखे पत्र में वीरेंद्र पासवान का कहना है कि इंस्पेक्टर शिव मुनि प्रसाद उसकी पत्नी को प्रत्येक रात सरकारी गाड़ी में उठाकर ले जाते हैं और सुबह होते ही वे अपनी गाड़ी में घर छोड़ जाते हैं। आवेदक का कहना है कि इससे समाज में उसकी प्रतिष्ठा का हनन हो रहा है। इससे बच्चों के शादी विवाह में भी आगे चलकर परेशानी होगी। साथ ही पासवान का कहना है कि जब इसका विरोध किया तो पत्नी ने उसके साथ मारपीट भी की। इंस्पेक्टर ने गोली मार देने की धमकी दी। आवेदन पर पासवान सहित करीब चार दर्जन ग्रामीणों का हस्ताक्षर है। इधर डीआईजी विनोद कुमार ने एसएसपी गरिमा मलिक से पूरे मामले की जांच कर प्रतिवेदन की मांग की है।